नमस्कार दोस्तों, एस्ट्रो अमिट चैनल में आपका स्वागत है नमक हर घर में पाये जाने वाला एक आसानी से उपलब्ध होने वाला एक पदार्थ है इसके बहुत सारे फायदे हैं, कुछ ऐसे फायदे जो सायद आप ना जानते हैं, मैं आज मैं कुछ बताने जा रहा हूँ पहला, चावल में पिसा हुआ नमक डाल कर रखें तो उसमें कीडे नहीं पड़ते दूसरा, मचली, पनीर, अचार, आदी को सुरक्षित रखने के लिए नमक बहुत ही प्रभावी उप्योग में आता है तीसरा, समुद्र के जल से अगर इसनान किया जाए तो तवचा संबंधी रोगों को ठीक किया जा सकता है चौथा, अगर आपके कपड़े में स्याही के निसान पड़ गए हो और वो धब्बे निकलना रहे हो तो नमक के जल में उसे डुबा दीजिए और कुछ देर में ही धब्बे गायब हो जाएंगे पाँचवा, दांतों में दर्द होने पर गर्म पानी में नमक डाल कर उसे गरारे करने से दांतों में दर्द चले जाएंगे छटवा, नमक के पानी से चेहरा धोने से आपके चेहरे में एक प्राकृतिक चमक आएगी और वो बनी रहेगे साथवा, दीमक वाली जगह नमक का पानी छिड़क दीजिए तो दीमक तुरंत ही मर जाते हैं आठवा, ताजी सब्जियों को नमक के पानी से धोईए जिससे उसके अंदर छूपे हुए कीडे मर के बाहर निकल जाएंगे नौवा, पीतल के बरतन में अगर चमक लाना है तो नीबू के रस में नमक मिलाकर उसे अच्छे से घिस के साफ करिए वो बरतन चमकीले हो जाएंगे दस्वा, घर में नमक के पानी का पूच्छा लगाने से घर अच्छी तरह से सुद्ध हो जाता है और बैक्टीरियल फंगल इंफेक्शन को दूर किया जा सकता है ग्यारवा, चीनी के बरतन से अगर धब्बे हटाने हैं तो सीरके में नमक मिलाकर उसे साफ करिए वो तुरन साफ हो जाएंगे बारवा, फूल के गुल्दान में नमक पानी रख कर उसमें फूल रखने से फूल कई दिनों तक बहुत समय तक ताजा बने रहते हैं तेरवा, लाल्टेन के तेल में एक तुकड़ा नमक डाल दीजिए तो तेल कम जलेगा और रोशनी भी ज़्यादा आएगी इससे आप मिट्टी तेल की खपत को कम कर सकते हैं चौद्वा, नमक के पानी से नीमित इसनान करने से गठिया तथा किसी चोट के कारन हुई मान स्पेसियों में दर्द और एठन जैसी बीमारियों से आराम मिलता है धन्यवाद